दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे सूपर डूपर क्रेजी इंवेंशन्स के बारे में जिनने हो सकता आपने पहले कभी ना दिखाओ तो आज के वीडियो में हो गया ऐसे टॉइस और इन्वेंशन जिनने आप जरूर से देखना पसंद करोंगे तो शुरूरात करते हैं आज की इस वीडियो को पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट से चैनल को करके सबस्क्राइब और बेल आइकन को भी सेट कर लीज़े और पर फिर आप बैट जाएए रिलाक्स होकर तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो आज के हम शुरूरात करेंगे थर्मल डिस्कॉलरिशन बैक केस से दोस्तो मुबाइल फोन में मुबाइल फोन केस का इस्तमाल करना सबी लोग पसंद करते हैं पर अब आप इस तरह के केस को देखकर बड़े हिहरान हो जाओगे दोस्तों ये भी एक ऐसा केस कवर होता है जिसे भी हीट सेंसिट्यू माटेरियल से पनाया गया है यानि कि जब भी आप इसे डच करते हैं या कोई भी हीट कराते हैं तो ये कवर भी अपना कहीं न कहीं अपने कलर को भी चेंज कर देगा यानि कि जब भी आप इसे अपने phone को उठाएंगे तो इसका case पर आपके fingerprint भी लग जाएंगे वैसे थोड़ी देर तक लिए होता है पर ये चीज काफी ज़ादा मज़ेदार लगती है और वहीं आपको multiple colors में भी आपको मिल जाएगी जिसे आप अपने mobile phone के लिए भी purchase कर सकते हैं तो वागी में कमाल करेता है इस तरह का invention जापके mobile के लिए तू होता है साथ ही किसी को भी आप इससे अट्रेक्ट भी कर सकते हो fingerboard plus दोस्तो कुछ टाइम पहले से आपने ध्यान दिया होगा कि smart appliances काफी ज़ादा famous होते जा रहे थे जहाँ पर लोग अपने घर के appliances को gadget से control करते थे अगर आप normal appliances को और भी ज़ादा upgrade करना चाते हैं एक smart appliances के साथ जिसे आप robotic दुनिया में कहीं सभी आप इससे control कर सकें तो आप भी इस तरह के gadget को try करके देख सकते हैं दूसरे ये कैसा robotic board होता है जिसे आप अपने घर के switchboard पर इसे लगा देना होगा साथ जिसे आप अपने mobile phone और smartphone assistance बहुत easily control भी कर सकते हैं ओप support me दोस्तों अगर आप personal video creator और आपके सामने भी ऐसी दिक्कते आती होगी कि आपके video recording के लिए कोई भी नहीं होता होगा तो ये gadget भी आपके लिए काफी ज़ाद पहतरीन होने वाला है क्योंकि ये gadget भी भैतर camera की तरह ये काम करेगा साथ ही ये एक ऐसा robotic gadget होता है जिसमें आपके mobile phone को इसमें लगा देना होगा और साथ ही में इसमें आपको इसके official app में आपको बहुत सारे options भी मिल जाएंगे जो कि आपकी video recording लिए बहुत ही ज़ादा मददगार भी सावित होगा माल लिजे इसमें camera rotate करने का system ना होता तो इसमें भी AI tracking का system दिया जाता जिसे camera आपको automatically आपको follow भी करता रहता और ये आपके camera भी 360 में rotate भी करता है तो इसमें भी आपको हाथों की इशारत से आप इसे control भी कर सकते हैं मैं guys अगर आप live आना चाते हैं facebook और youtube जैसे platform पर जिसके भी easy options आपको मिल जाएंगे साथ इसमें आपको blogging के single options भी दे रखे होते हैं जिसे आप आसानी सिल्फ blog भी बना सकते हो तो दोस्तो अगर आप भी professional creator है अगर आप supporting gadget को use करना चाते हो तो आप इस तरह के gadget को इस्तमाल कर सकते हो फिजिट phone holder दोस्तो अक्सर लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो phone अपने हाथों में पकड़े होते हैं और हलका सा भी लापरवाई करते हैं तो उनका phone भी गिर के तुरंदी टूर जाता है वैसे ही चीज काफे जादा दिक्कत वाली होती है और कास सोट से आप chatting वगेरा करते हैं वो भी रात के टाइम में तो आपका phone आपके उपर की तरफ होता है जिससे आपको अपने phone के back side में इसे लगा लेना होता है और जब भी आप इसे उंगली में फसाते हैं तो इसे भी आप आसानी से grip भी कर सकते हैं वहीं यह spinner की तरह भी काम करतेगी जिससे आप आसानी से गुमा भी पाएंगे और जब भी आप चाहें तो इसे movie बगेरा देखते टाइम इसे stand की तरह भी आप इस्तमाल कर सकते हैं यानि की काफी ज़्यादा multiple purpose के लिए भी होता है जो आपके phone के लिए तो secure रहे गाई साथ याप भी time pass के लिए भी better है तो guys अगर आप भी इस gadget को पसंद करते हैं तो हमें comment करके जरूर बताईएगा Smart Blade Glasses दोस्तों आप तो smartphone के बाद जल्दी ही smart glasses देखने वाले हैं यानि की लोग बाद के face पर बहुत जल्दी इस तरह के glass भी देखने को मिल जाएंगे जिससे smartphone के uses भी कम से कम हो जाएंगे जिसके बाद भी लोग बाद के smart glasses का ही इस्तमाल करेंगे तो guys एक gadget भी ऐसा ही होता है जो built-in display के साथ आता है जहां पर आपको बहुत कमाल के features भी देखने को मिल जाएंगे साथी दोस्तों इसमें भी mobile phone पर आने वाली calls और notification यह सारी चीजे भी शोओ होगी साथी guys इसमें भी एक छोटा सा 8 Megapixel का camera भी मौदूद होता है जो कि photos और videos वगेरा के लिए बहुत ही जादा interesting रहेगा वहिसमें calls और music सुनने के लिए इसमें एक speaker भी दे रखा होता है साथी इसमें भी एक Bluetooth headset भी दे रखा होता है जिससे आप अपने चश्मे में tap करेंगे तो इससे आप control भी कर पाएंगे तो कैस वागे में कमाल के रिदी इस तरह के gadget जो किसी को भी दिखाए तो नहीं देगी बलकि इससे आप बड़े आराम से अपने काम को भी आसान बना सकती हो दोस्तों आप सब भी जानते हैं कि हमारी life में gadgets की कोई भी कमी नहीं है पर कुछ ऐसे भी gadgets होते हैं जिनका use सो कम होता है पर कहीं न कहीं हमको वह entertain भी करते हैं तो देखिए आप इस gadget को जो कि एक छोटा सा box होता है जहां पर आपको एक switch के अलावा कुछ भी देखने को नहीं मिलता है और जैसा कि आप इस switch को on करते हैं तो इसमेंसे एक arm में भी भाण निकल कर आएगी जो इस switch को दुबारा से बन कर देती है तो इस तरह कैसे ये चीज आपके साथ होती रहेगी जितनी बार आप इसे on करेंगे और ये arm में उतनी बार ये switch को बन कर देगे अपने इस robotic hand से तो दोस्तो आप इससे time pass भी कर सकते हैं बलकि इसका कोई भी use भी नहीं होता है इसके time pass के लवा तो वरल गैसे आपको useless switch कैसे लेगी ये राए हमें comment box में जरूर बताईएगा दोस्तो आपने बहुत से अलग-अलग तरह के spinners को तो use किया होगा जो market में spinners आते थे एक time काफी ज़्यादा famous भी हुआ करते थे जो बहुत ही ज़्यादा simple भी हुआ करते थे जिसे आप अपने हाथों से use कर सकते थे पर उसमें flying का feature नहीं होता था लेकिन दोस्तो एक ऐस spinner भी होता है जो हवा के लिए खास सोर्च ही बनाएगा इसमें भी एक छोटा सा propeller लगा होता है जिसे आप इसे हवा में throw करेंगे तो ये spinner भी काफी देर तक हवा में stay रहता है जैसा कि अगर आप इसे अपने फ्रेंड के साथ खेलना चाते हैं तो ये gadget काफी ज़ादा interesting भी रहेगा साथ ही में इसे आप छोटे छोटे गेम्स को बना भी सकते हैं वैसे दोस्तो इस तरह के gadget बच्चों को काफी ज़ादा पसंद भी आते हैं जो लुक में तो amazing होते ही है साथ ही आपको time pass के लिए भी काफी ज़ादा मज़ेदार रहेंगे तो दोस्तो आज की series कैसी लगी मुझे comment करके ज़रूर वताई है के साथ ही अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को कर दीज़े अभी से subscribe और बैल आइकन को भी सेट कर लीज़े और तब तक लिए आप सेफ रहिए enjoy करिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में कुस नए टॉपिक के साथ ही अवीडियो में कुस नए टॉपिक के साथ